हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे और बेल आइकन दबाए डिए एक नंबर और शेचाने हो आट सांगीत लेना ट्याची आई लुपर शुपर जाना तो यह दू करें सब्सक्काइब तुम बच्चे खुटको हाँ अमची मुला मोची नहीं का घाली हाँ हमारे बच्चों नेसे किसी को तांग नहीं किया जब देखो द्राइज करना तरिके खुटको एक नंबर मुवाली जाले चल तू तू काई तू मला समझते हैं फक्ता मस्नी करें चिकल दे कशी रे मुला तू मैं काईने बास तकलीप देना पूरे चाल वालों को तांग करता एक ही घंदा है तू लोगा अभी चाल तेखे आई नहीं कोई तेरा नाम पताती अच्छे से गातेगी ना कभी अक्कल आएगी तू मैं सोड़ा ना कभी तो अच्छे काम किया करो बस तं करो लोगों को जॉद ना काच्छ वाल तोड़ देना फुटबोल खेल के का तोड़ना अखेब्वाइडल इसाल अरे, अरे नलीदी ते घर्पु ताला है काई जाला? हाँ, देखा, अब वो नहीं है करके तू बच गया, समझे? अरे, जाओ देना, सुलबादाई कैसला बांटे रहे हैं इसने बाजी गिरे तो क्या हो गया? अरे, तुम्लागों की वज़े सरा चाल के सारे बच्चे भिगर गए लेकिन नलीदी तो कभी दर्वासा बंदर के जाती नी बाजी रहने चाती है ना तो पुसको दर्वासा खुला होता है ए चल अंदर, चल अरे, कामना है तू? अरे, चल अरे, चलाए! ए बैटा, तू खाले जानबाख वोसक्ता अंदर, तू खाले जांबाख वोसक्ता वो संगीदा की तो चाहेग पिनेगा हो जाजा, क्या तवासारी सागर काम कर सा? अधा वक्तो का का तो आपने चप्ते है ना उसको खुछ में लाल गारी में विठा के लेकिगे का इंतराल भी कर रहा था कोशिज भी आज में टेक्सी रुगा में कि लेकं लाल गाड़ी आई उसको जबर सिखा दिया घुशा दिया लेकि गये उसको अपने गारी का नंबर देखा कुलिस को पताया है न यह थे संगीता ताइंचा भरी बन कुलूप लाया है कि अपने थे लगों पूचा चपने को उठा के लिके गया है को तो पूचा है क्या तो में के रुट्या थे लगे हुए भीना मते हैं सब केसे जा सकते हैं लोग, लोग, लोग! अड़ ब्यबा, संगीधा तो खून बंदा है? केतन काखा तो खून बंदा है कि दूगां तो खून बंदा है? अड़ हां, गुलावड़ी चाली है ना, उसमें से भी एके करके ऐसे गायब होते यह जो अणी, आपले साली में टेप्स होते है वी तो फीक अजी कि घरा हो जो घर्म में आखेला रहते है केतन काका, नलीनिता, संगी ते रही तो अखेली तक है इसका मतलब है गुलाब वोडी चाल की तरह हमारा अमभा वोडी चाल पे भी संकत आ गया है काई? अब हमें किसी की मदद लेनी है किसी? अरे वो ही कुम? इसे हम सब की वाके में परवा है अभी मन्नियू मन्नियू, बचा लिये तुमने बेटा वहना मेरा घर तो गया था मेरे हाद से तुमने बिल्डर के गुड़ों को बगा दिया बेटा जीते रहो बेटा बस बस काका गर आपका था और आपको मिल गे अर इंसान को हके कि इस जिंदगी में सर उठा के शान से जी यह लो आपके घर के पेपर्स अब चाती तान के घर के अंदर गुस्न बगुल दाना, बगुल दाना कॉनाल जी, सुलब जी अरे पानी बानी की बात छोड़ दो अब तो यह जिन्दगी और मौत का सवाल है जिन्दगी और मौत? अभी मनी बढ़ अंदर है ना? अहाँ, सला अभी मनी सर बहुत बड़ा कहत्रा आगया इंचाली वालों के उपर अभी मनी बढ़ा, रात और आट चाल में से कुछ लोग गायब हुए है रात कुछ? हाँ, और एक चोटा बच्चा भी आज पास देखा, फोन मोन किया किसी को सक्ड़ी कड़े पाहिला भाव, फोन ने लग रहा है अरे, लिकेन, ऐसे केसे चले गए? कुछ भोल के गई की नहीं? कुछ नहीं बोला, भाव, रात को थे पन सकाड़ी मुक्तो तो गायब कौन कौन गायबूद? केतन काका और नलिली, तोनों अकेले रहते थे बेचा रहे और कौन? हाँ भाव, वो संगीदा ताई, उनका छोटा बेटा राहूल और चप्टिया अनि साइब, इनका वोई रिष्चदार भी नहीं है फिर जहा का रहे हैं ये लोग ये तो बिलकुल वैसा हो रहा है जैसे गुलाबडी चॉल में हो रहा था दो मैने पहले महाँ भी लोग गायबूर दे रात को और यहाँ पर भी ओही हो रहा है हाँ भर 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 बोला तुम्ही एक डूडे पती पत्नी थे और एक पच्पन साल की और थी अवरत थी अखेली थी बिचारी कर्या आज चले गए आज तक नहीं मिले जा कहा रहे है हूग रहा है जाएंगे कहा पोडी तरी जभर रस्तिक्त केउं जाते हैंते अना पर जाते हों है तिक क्यू नहीं दका और रात को घाया बोरे ह है अब भुग käyttया कि तुम्हें घाना ही आज पड़े तुम्हारा मतला भैकी पुरानी गल्फ्रेंट के बदले में एक नई गल्फ है अगर ऐसा करने का ख्याल भी आया ना तुम्हारे जहन में तो सोचो तुम गए हाहा समाझ गया मुझे छे बजी से पहले घर पहुचना है वरना ममा और भाहिया तो मुझे पता है यार अब अब उनसे क्या कहूं तुम डरो मत तुम तुम्हें काम करो उधर जाकर बात करो और अपनी ममें से जरूर बोला कि तुम ट्राफिक में फस्कुए हो हाँ हाँ ठीक है हाँ हाँ बोलो मा नहीं नहीं अभी क्लास खतम होई है हाँ हाँ में घर पे जल्दी पहुच जाओंगी मुझे पता है क्या श्रीला मा से आने वाली है मैं तब तक पहुच जाओंगी हाँ हाँ मैं बात में बात करती हूँ बाइए यह क्या हजार रुपए की नोट लगता है यहां पैसों की खेती होती होगी कि पाइक स्टार्ट हो गई जल्दी आओ जल्दी यहां से आओ क्या हुआ यहां पैसों की फसल हो रही है हाँ आया है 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 तुर ने दौट उस पड़े लिए पैसे कहा पढ़े पैसे यह तो रहे माइकड इतने सारे पैसे प्रिया यह सब गलत है हम रुग चलते हैं यहां से प्रिया इनका माली कहीं दिख ज़े कि परिया, हमारे लिए उठा ओना प्रिया ऐसे नहें चाहिए हमें ऐसे पैसे नहीं चाहिए हमें रहने दो ठीक टो맛 you प्रिया, यह गलत है प्रिया. छोलो औरहने दो प्रिया! यह योग ? आरतकहँ दो ? प्रिया ! क्या हुआ तुम्हें प्रिया? अरह बाप्रहि यह तो यह तो लाज सुछ districts चलता है तुम दिल से मदद तो करो तुम लोग भाक्यो रहे हैं तुम लोग अरे मेरी मादब तो करो कोई दोवन हाँ सर मैंने यह आपको फोन करके बुलाया है सर सर यह रही उस और अत्मी लाश अरे लाश के पास इतने सारे रुपे सर ऐसा केस तुमें पहली दफ़ा देख रहा हूं यह सारे नोटे लाश को देखो में जढ़ा छर्श यह करूं ब्लाश कों अकशने तुम लोग यहां पर कैसे और तुम्हें कैसे पता चला यह आ पर दूर से पैसे देखिए तुसे कठीया करने गरते मैं आगे खी और यह अगर मुझे पापा को इसके बारे में कुछ मत बताना, वरना वो मेरा कॉलेज जाना ही बंद करवा देंगे. माँबाप से कोई भी चीज चुपानी नी चाहिए. माँबाप बच्चों की भलाई के बारे में सोचते हैं. बच्चों के दुष्मन नहीं होते हैं वो, सबकुल समझते हैं वो, हाँ? ऐसा कभी मत करना हैं? निकिल, इनका एड्रस बगरा नोट कलो दरा, फोन नमबर बगरा, हाँ? प्रणी के बच्चों के लिए नहीं हैं, इतने सारे रुपाय इनके होने सकते हैं. सर, इतना तो पक्का है कि खुणी ने ये खुण थोड़ी नहीं किया, वरन्नों वह इतने सारे पैसे पीछे छोड़के थोड़ी ना चला जाता है? खुणी आए इन्हें आग गजीट के नहीं लाया, ये जबरजस्ती नहीं करके लाया, ये अपनी मर्जी से याँ पे आएंगे हैं. सर, ये कैसे पता लगा है आपना है? निकल इनके कपड़ों में कहीं भी मिट्टी नहीं लगी हुई है, मिट्टी सिर्फ चपल पे लगी है, ना कोई खरोच का निशान है, इससे साफ पता चलता है, ये अपने आप याँ पे आएंपे आई है, कोई जबरजस्ती नहीं हुई है. सर, ये, कितने सारे पैसे? ये पैसे इस बैग में होंगे, जब ये गायलो के यहां पे गिरी तो ये बैग गिरा होगा और पैसे यहां वाँ गिरिगा है, जब ये बैग चकी है, कोई आइडी बगारा मिली? नई सर, पर्स में एक छोटा पर्स है, उसमें खाले 600 रुपे हैं. संदाग दे के लग रहा है कि साधारान सी मद्य मर्गी वरत है, वालना अवी लोग ऐसे बैग ले नहीं चलते हैं. चीक कहा रहा है, जब बड़ी पैसे. सर, चाकू मार के खुन किया है. नहीं फ्रेडि कहारा नहीं है, जाकू गहार सीधा होता है. यह था तो यहां से यहां तक हाँ है, इसी खुमाओदार यहां से माला गया है. खुमाओदार जखन, सर, पैसुल दिए होगी है. पुरे 8.30,000. 8.30,000. सबस्क्राइए टूरा आज कल के जमाने में कोई 8 रूपे ने चोड़ के जाता है ये कुनी तो पूरे 8,30,000 रूपे छोड़ के जला गया जो शक्तार फ्रीयी ये फूनी पैसे उठाने वाला हूँ उसी समय किसी ने देख लिया बाग गया हैं से पैसे छोड़ के लेकिस ये खुमाउदार अतियार कोईता, यह आसपास गाव़े भी तो यहां पे घास काचते होंगे ना? कोईता, अब इस केस के अगली कड़ी कोईता है, यह कोईता ही हमें खोने तक महँचाएगा. साथ साथ लोग गायब होगे, एक के बाद एक और यह सब पिछले दो महीनों से चल रहा है, और फिर भी अमबावडी चाल और गुलावडी चाल को द्यान में आया है? सर द्यान में आया, इसलिए तो मैं आपके पस आया हम. अगर अब इमन्यों दो महीनों बाद? सर, आप विश्वास नहीं करेंगे कि चॉल वालों पर कितना प्रेशर है, लाल बाग, गिरगाओं, वरली, यह सारे जगाओं पर बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स आ गई है, कभी किसी ने सोचा भी नहीं था कि एसी जगाओं पर जहां पर मिल्ल क्लास लोग रहते थे, ज अब तक उसी में रहो, मगर री डेवलप्मेंट को रोका भी तो नहीं जा सकता ना? ना मानता हूं कि डेवलप्मेंट को रोक नहीं सकते हैं, लेकिन सर, चॉल वालों की पैचान भी तो उस चॉल से है, तो परेर और लालबा के कल्चर का क्या होगा, सर लोग दूर दूर ज चल रहा है कहा है, और सर अगर बेचा होता तो कोई आता, यह एक भी आदमी नहीं है सर, सर कुछ हो गया है, किसी नहीं कुछ कर दिया है, सर मैं बूर रहा हूं आपको वैसे अभी मन में हो, यह साथ लोग, यह जो गायब होएं, उनके डीटेल्स सो होंगे ना तुमारे पास हाँ सर, फायल में फोटो भी है के नहीं के तर्छ यह घरा ए擊 अ शर्णी भाही हिए के अमबा बडी क्ला में रहते हैं यह वित्धल सेठे हैं ँगोला बडी क्ला मेरे च स्था ये क्लिपला।दै यह तक्डड़ है है हो फानकें में आ थी ज़िक अन्गी ऑड्य ओं來到 एक ट एक मिनिट। यह नहीं नहीं है। हाँ सर आप जानते हैं ने? हाँ जुन्यों इनकी लाश मिली है हमें पनवेल से एक खेद में थी लाश लाश? हाँ लाश और उस लाश के साथ-साथ-साथ-8 लाख-30,000 रुपय भी मिलें वहाँ पर सर आठ लाख रुपय? हाँ? सर आठ लाख रुपय कैसे हैं इनके पास? क्यों? दिन राच चक्कर काटती थी यह पेंशन ओपस के लिए एक एक रुपय के लिए सर इसके पती के पेंशन के लिए इतने पैसे नहीं आ सकते इनके पास? हो सकता है उन्होंने अपना घर बेच दिया हो और वह पैसे उसी के हो? इसको पेचाओंगा? ने, ने, शिया ऐसे चाल में अगर कमरा हो तो चाल माली के पूछे वगर कोई बेच नहीं सकता हुसे वैसे यह दोनों जो चाले हैं सभी किसान कोईते सी गास काट रहे सकता है शायद खुन इनहीं में से किसी ने किया है ज़रा बलाएंस अपको अरे सुनो भाई साब आई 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 आज़ा एक मिनिट आई आई आप आई आई क्या बात है साब किसी को ढूल रहा है क्या जर आपना कोटा दिखाना यह तुम्हारा कोटा है है आज साब तुम दिखाना बॉल गुखार आपना आप मंश्किनि कको सुल नर्व.... सुमखियरे बीच बीच नेक था गाना शुंखेयरे जटा कर रहे। प्ःवारियोग मिंदेश्थ। CID से. CID? यह क्या होता है? मैं संजाता हूँ. जैसे पुलिस वाले होते हैं वैसे ही CID होती है. समझ में आया? पुलिसी? तुम दिखा। सब लोग यहीं पर आई ना? कोई गया पने? आसाब तहुरी है. तब देखा। यह वाला. में विखुकी वह और है वे ते पूमारा कॵेथा इन हमुटे से अलगए एसे यह कम्हेरा कोईटा है साब तुम्हारा नहींै तुम्हारा नहीं है नहीं सृ आप लोगों के पास जो क्व gevist आ वो किसका हां, आपका है यहां सब यह हमारे यह है फोई ऐसा आदमी है यहां पर जिसके पास खुद का कोईता ना हो नहीं तो फिर तुम्हारे पास तुम्हारा कोईता क्यों नहीं है तो फिर तुम्हारे पास तुम्हारा कोईता क्यों नहीं है मेरा कोईता कॉंट्रेक्टर साब लेके गए इसलिए काम चला रहा हूं। कॉंट्रेक्टर साब। कब ले गए। कल रात को बोला था सुबा का लोटा दुआ। लेकिन आज वो काम पर रही नहीं हा। क्या नाम है तुमारे कॉंट्रेक्टर का? चंदु। चंदु। कॉंट्रेक्टर। तुम सोवनो तब ही आले? यह सबुआ है चला.. कॉचिन? यह.. अश्चिन का कमरा नूमर त्या है? 63.. यह पिन बुलाई बारात को ने? 63.. को मंदयी.. किबर? कोणा चाजरी? CID CID? CID? यह कमरा नूमर्ब 6C सचिछी त्यज़। प्रश्चिया जब देखे आप लोगों को जो भी पूछना है मुझसे पूछे हम लोग अभी नलीनी जी का कमरा चेक करने आए हैं एक मेट, सर आप एसीवी परदिमन है ना? सर मितुमाला वरतमान फत्रा नहीं बटता है वो पंक्यो क्या हो दाए है? पैन आप सर माई बड़ा पैन हो आपका है अरे रहावदरी सर वह हमारे नलीनी का कुछ पता चला है दिखे एक बुरी कबर है नलीनी की मौत हुए है इसके क्या जूरुएता सर मुझे सर्दी थोड़ी लग रही है अरे तुम्हें इतना भी नहीं बता चलिए कोई बात नहीं मैं बताता हूं यह दस्ता ने थंड से बचने के लिए नहीं बलकि इसलिए पहने जाते ताकि CID के सुराग नष्ट नहीं हो आया समझ में वैसे समझ में तो नहीं है आया साब पर आप इतना के रहें तो पहन लेता हूं लेकिन यह सब ऐसे हो गया वही पता लगने को हम लोग आए हैं लेकिन एक बात है कि नलीनी की लाश में पन्वेल के खेत में बली पन्वेल में? वह पर तो उनका कोई नहीं था हूं वह पर क्या कर रही थी? हाँ सर नलीनी का पन्वेल में कोई भी नहीं आप अच्छी थी वो हमेशा सबको चॉल में मदद करने के लिए सबसे आगे रही थी अच्छा एक बात बताईए नलीनी को आखरी बार कब देखा था किसी ने मैले मैले कब रात को मैं उसके पास साखर उदार माननी गई थी लेकिन सुबे देखा तो उसके दरवाजे को टारो था मतब कल रात को नलीनी अपने कमरे में ठी जब आप शकर माननी गई थी ज़रूर नलीनी कायब ही होगी देर रात को यह पर बहुत जल्दी सुगी पर बात जल्दी सुगी किसे नहीं कुछ दिने चुना नलीनी के कमरे में से कुई आवाजे या नलीनी को देखा इने किसे नहीं है सर अजर ऐसी कोई बात होते तो हम लोग चालवला एकटा मिलके उसकी नलीनी की मदद करके सर मुझी तो Sangeetha और केतन काके के फिकर हो रही है उनलोग दोनों भी अकली रहते थे और अब गायाबो गए उनलोग भी तो क्या Sangeetha और केतन काका वो भी अकली रहते थे हाँ Sangeetha उसके बैटे रहूल के साथ यहां पर अकली रहते थी उसका बैटे के साथ रहते थी तो बैटे के साथ रहते थी यह अभी मन्नी तो बता रहाता है कि गुलाबोडी चाल में भी कोई ऐसा हाथा हुआ लोगोर की गायब होने कि यह सब क्या नली ने कि किसी के साथ कोई दुश्मानी थी कोई जगड़ा वगड़ा था अने सब हम सारे चाल वाले है ना हशी कुछी एक परिवर के तरह रहते हैं सर असका तो एक ही मतब हो सकता है कि यह तीनो अपनी मर्जी से खर छोड़ कर गए है ऐसे कैसे अपने मर्जी से चले जाएंगे वोगी दर्वाजे को पार लगा के अशा आज सुभे आपकी चाल में से कोई अगवा हो गया ना किसी की किडनापिंग हुई है आशर मेरा सबसे प्यारा दोस्त चप्ट्या चप्ट्या और वैट टीवी सीरियल में आर डिपर्मेंट में काम करते सर कार पेंटर का चप्ट्या सर एक बात और यह चप्ट्या लगाड़ भी पाहला होता शायद किसी जरूरी काम से जा रा था हो तो क्या चप्ट्या की किसी के साथ कोई दुष्मनी वगरा नहीं थी? कोई यगड़ा वगरा नहीं था? यह तो मालूम नहीं क्योंकि वो दिल की बात कभी किसी को नहीं बाता दा से यहा लगता यहाँ है लगड़ स्कंप्री को अची दर जचान बारो यह सरण ज़र कि हालत देख के लगता नहीं कि लगड़ा पैसे थे एक बात और एक बात आओ नहीं मेंडी लाश के पास से हमें आठ लाफ थीस हजार उपे मिले आठ लाफ थीस हजार यह? आठ लाफ रुपे? यहाँ आठ लाफ थीस हजार पर वोप ऐसे उसके हो ही नहीं सकते युंकि वो भीचारी खुद सबसे उदारी-उदारी मांग के ही अपनी जिंदगी बत्तर तर रही थी वड़ी वटेब में अलू देख के लगता है कि काफी सामज से ठले पड़े गी लेकिन यह अलू काले के से बढ़ गए बड़ी काटने के बाद जब अलू एसे रग दिया जाते हैं प्रड़ी, फो नहीं खुल? इसका हूँ? या तुम नल्ली जी का? या उनके फोनी का? प्रड़ी, फोनी का? या तुम नल्ली जी केना से ये चाकू मिला है, सर्चिन? इस पल तो खुल लगा हुआ है, च्या कमरे के अंदर भी खुल के दब्बे हैं? नहीं सर, कमरे के अंदर से तो खुल के दब्बे नहीं मिलें, सिर्फ ये चाकू किरा पड़ा था महां पर इस पर वार तो नहीं क्या? सर, इन सब की तलाशी नहीं क्या? सर, हो सकता है किसी के शरीर पे चाकू के खाहू का निशानों आप लोग हम पर शक्र जाचाते हैं? और तारिक ला तारिक कोड मारे ल नली मिला? एक पर टेक पर आप लोगों नहीं को कहाना कि ऐसा कुछ हो लिए सकता चाल में, कोई आया यह नहीं ना कोई गया यह यहां से पूछ रहा है सुलबताई, ठीक ही तो कह रहे हैं सियाडे वाले? सर, हम सब क्याल करें आपके साथ में हैं सर, हमें नहीं पता, संगीता को दूम निकाल यह तो यह वो भी नलीनी की तरह? सर, आपने बताए कि संगीता का कोई बेटा भी है ना? हाँ सर, राहूल राहूल, यह राहूल कौनसी स्कूल में पढ़ता है क्या? बता सकती हैं? क्या है क्या है वफ, इस चाकू पर नलीनी का कुन नहीं है तो बिर किसका? इस चाकू पर किसी पच्चीज तीस साल के लड़के का खून है तो अगर इस चाकू पर तो उंग्लियों के निशान है वो नलीनी की है पर हमारा शक्सा ही दिखला अगर इस खून नलीनी का नहीं है तो फिर इसका एक ये मतलब हो सकता है कि नलीनी ने अपने आप को बचाने के लिए इस चाकू का इस समाल किया है वार करने के लिए मुझरिम पर वार करने के लिए मगर सर चॉल में जितने भी लोग थे उन सब को चेक किया हमने, किसी के भी हाथ पे या शरीर पे जाकू की चोट का कोई निशान नहीं था यानी सर ये काम किसी चॉल के बाहर वाले का है ने श्रया, मुझे ने लगता ये काम किसी बाहर वाले का है ये काम जरूर किसी अंदर वाले का ही है, आमभावारी चाल में रहने वाले का ही है, यब तक हमारी आखों से चुपा हुआ है मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ, एक मिलाटा आपको मुझ्रिम के ताले को खोले में मदद करेंगी सर वो कैसे? स्चिरोस्पी यह यह वह वह वह, sorry, sorry मालो, मैं नलीनी हूँ और यह वो चाकु है जिससे नलीनी ने उस हमलावर पे हमला किया और यह है वो हमलावर, वो मुझे जिस तरीके से इस चाकु पर इस खरबूजे के कुछ अन्षाव है ठीक उसी तरह से इस चाकु पर उस हमलावर की चम्री के कुछ अन्षाव है अबस उस चम्री वे मुझे एक खास किस्म का क्रेमिकल मिला है Dermatopheosinabide शर इस चम्री का इस्तमाल अक्सर आर्ट्स और कापिंटरी में किया जाता है अच्छा तब समझ में आया कि आमबावारी चांद में रहने वाले लोगों में किसी के शरीर पर भी इस चाकू के गहाह का निशान क्यो नही क्यों सब रचैंग चप्ट्या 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 अचप्ट्या याद है अमबावादी चाल में रहने वाले पाल-गुनस ने क्या बताया कि वो और उसका दोस्ट चप्ट्या ये दोनों भी मेरा सबसे प्यारा दोस्ट चप्ट्या चप्ट्या और मैं टीवी सिरिल में आर डिपर्मेंट में काम करते सर कार पेंटर का और चप्ट्या अगवा हो चुका है सरी गुथी तो और भी उलज गई मुझरिम खुदी अगवा हो गया अब पता लगाना ये है सचेन कि क्या चप्टे अगवा हुआ है या इस चप्टे ने अपने आपको अगवा करवा लिया है प्रिंस्मिल मेडम आप बता क्यों ने रही है कि स्याइटी अमने उसे मिलने क्यों आ रही है प्रभात मुझे भी नहीं मालूम ऑफिसर अभी जीतने काया कि वह यहां आने के बाद ही बताएंगे मैडम मैंने सुनाए स्याइडी का चकर बहुत ही खराब होता है अगर कोई आप जान पैचानत होती रहेंगे फिलाल मुद्य की बात करते हैं अपके स्कूल में एक रहुल कुमार नाम का रड़का पड़ता है शायद पहली क्लास रहुल कुमार यह वह वह अंबावाडी में रहता है अपनी मार संगीता के साथ हीमत रिकॉर्ड चेकरों जल्दी जी सर यहां दू रहुल कुमार है एक नाइन्थ क्लास में और एक पहली क्लास में यह पहली क्लास होला दिखाएए जरा जी यह दिखिए सर अरे हां सर यही तो है वह रहुल कुमार मा का नाम संगीता और पता है अंबावाडी यह रेड मार क्यों लगावाई लाल निशान सर य पीच में स्कूल छोड़ गया? लेकिन ये राहूल इसने स्कूल बीच में क्यो छोड़ा? सर वो प्रभाद सर को जरूर मालूम होगा. राहूल की मम्मी संगीता उनकी महभूली बेहन है. ये प्रभाद सर कौन है? वही जो पानी पीने बहार गया है. एक है? पानी पीने जो क्या? पानी पीने में कुछ ज़्यादा देर तो नहीं लगा दी. चलो देखते हैं. क्या बात है प्रभाद जी? स्कूल का सारा पानी ख़दम होगा क्या? जो पानी बाहर जा रहे हैं? अई हमारे साथ, बाते कर निया आपसे हैं. जुझा! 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 आप लोग मेरे पीछे क्यों पड़े नहीं? जुझा! तो फिर रावल और संगीता का नाम सुनकर भागा क्यों? तो संगीता तो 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 मारी मुंभोली बैल है, ना? जुझा! वो इसलिए कि मैं नहीं चाहता था, को इसी तरह के मुसीबत में फसे याईडी लोगों को मुसीबत में फसाती नहीं है, बलकि मुसीबत से बहर निकालती है अता, संगीता और राॉल का है नहीं बताउंगा, वो ऐसे भी पिचारी वो बहुत तकलीक देख चुकी है अता था कि मैं बताउंगा, याई था पीशा मुझे आप कीजिए, याई तुम्हें आश्मा लोगों कि दो मुझे ऑच कुछ नहीं होगा तुभा, अशन नहीं होगा तुम्हें अचारे का। मुझे चक्करा राई अशन मन लोग एक अड़े करिया है करें लीचे मत देखो, ऊपरा खीजब। हडो को को मापकेजिये सर, मैंने आप लोगों को ध्क्का मारा, और आप लोगों ने मेरी जान जान बचाय उसके लिए शुक्रिया अगर वाकरी में शुक्रिया कहना है तो हम जो सवाल बूच रहे हैं उसके सही सही जवाब दो सच जानना है मुझे, पुरा सच, क्या है सब के बीछे एक अकेली हुरत के लिए अपने बच्चे को बड़ा करना असान नहीं होता रहुल की परवड़िष करने के लिए, संगीता को पैसे की सक जरूरत ही इसलिए उसने अपने चाल वाली खुली बेचने के सोचे क्या संगीता ने अपनी चाल वाली खुली बेचती हाँ, मगर उससे उसका सपना साकार नहीं हुआ पुल्टवा मुसीबत के दल्दल में और फस्ती चली गई एलिया मत बजाओ साफ साफ बताओ मने संगीता को सुरिष नाम के एजेंट से मिलवाया जो घरों का सोधा करवाता है संगीता के घर की कीमत पचास लाग रुपए में डील हुई संगीता बहुत खुष देल, लेकिन कुछ दिन बाद तकीमटी तुमम अचाना काजहें इस Шट्ब में? allaager 60-टाइब में मे अपनी चौब और मुझे क्या मेला 58-66, Psychology पाटी के 55-ina-टाइम से तुमें कितेमें बेंट करो ये नाटक भहिया, तुमने ही मिलवा था ना मुझे उस ब्रोका सुरेश से, ये सब तुम लोगों की मिली बगयत है, मुझे अपने घर से निकाल ले की तुम मुझे रख कर रही हो, मैं यभी सुरेश की ख़वर लेता हूँ कोई फायदा नहीं है भाहिया, उसका फोर नहीं लग रहा हूँ और उसके घर पे भी टाला लगा हूँ है ये सब कैसी हो सकता है, मैंने तो सुना था कि सुरेश अच्छ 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 है अब बताओ मैं अपने बच्चे को लेके कहां जाओ, उन्होंने मेरे पीचे गुंटे लगाए उन्होंने काया कि अगो मैं 24 गंटे ही अंदर अपना घर खाली ने करूंगी तो वो संगीता, तुम इस मुसीबत में मेरी वज़े से पसी है महीं तुझे इस मुसीबत से बाहर निकालूगा मैंने उन दोनों को जीव का महिला अश्रम भेजवा दिया, परेल बे जीवी का महिला अश्रम? जी है, प्लीज सर, उस मदद कीजिए सर, संगीता के उसके घर की सही कीमत दिलवा दीजिए सर सर, मुझी तो लगता है, नलीनी जी के खुन में इस चंदुरु खाई हाते है पांच मिनट और सबर को रो प्रेडी, अभी सब पता चल जाएगा तुम लोग यह रोको और चो करने ना, ओके हम लोग अंदर जाते है तेज, अगर तुम्हें पार्टी में नहीं जाना तो तो पहले ही बता देते ना, इत्ती महलत करके तयार तो नहीं होती अरे चलेंगे पार्टी में, आदा गंटा दो मुझे कौन है आप लोग? C.I.D. C.I.D.? हाँ, C.I.D. C.I.D., और यह है, चंदरु, क्यों है, चंदरु? तुम्ही हो ना? चंदरु यह है, और चंदरु तुम्हें से आड़ी की डूंड़ है मुझे कैसे मालूम पढ़ेगा, से आड़ी वाले मुझे क्यों डूंड रहे है अलेनी का फून कर दिया और पोछ रहे मुझे कैसे मलुम है खूल ? तेज तुमने खूनी को दर में बिठा रखा है तेज ड़ी डिड़ा चन्दू, रुख जा अच चन्दू, डुख जा अरि इसे आचानद क्या हो गया प्रेटी इस टेट इसे ने जहर देदिया इसे जहर देदिया इसे लेकिन सब यह अभी तो ठीक था हमें भागा रहा था सर कोई ऐसा जहर है इसने अचानक अपना सर दिखा दिया है अब यह कुछ खाया पिया होगा इसने भी तो अच्छा बला था जाए थे अच्छा यह तो कमाल है मिस्टर तेज अच्छा बला तंदुस्तान मिट एंटो में ऊबर पाँछ जाता है इस कप में ही चाय पी ती ना चंदरू ने? कहीं आप ये तो नहीं कहना चाते है कि इस चाय में जहर था? लग तो यही रहा है अच्छा बला आपनी यहां से बाहर भागा और वाहां मर गया जहर से, जहर कहां से गया उसके बाड़ी में? आखरी बार आप लोग के साथ यहां बैठाता, चाय पी रहाता, तो जहर कहां से आएगा? हम लोग चंदरू को क्यों आरेंगे, हम तो आज पहली बार उससे मिले थे और आपने तो खुद ही कहाता ना, कि चंदरू एक मुझरिम है किस किताब में लिखा है कि मुझरिम को मारना गुना नहीं है सर हमने किसी का खुणने ही किया, चाय तो मेरे भी पिए यह लिजे सर आप पी के देखे सागा, इसमें कुछ नही है मैं, मैं क्यो पी उ? तुम पीओ, तुम पी की दिखाओ मैं आपियो जी लेजे अब तो खुश हैं आप लोक मतलब सिर्व उसी कप में जहर मिलाया गया जिस कप में चंदरू ने चाय ती इसने बनाया थी चाया हमारे नोकर ही रानी सार तॉक्सिन किट तयार है ठीक है पूरे गर की तरीके सितला शिलो देखो जहर के अंच कहीं मिलते हैं क्या खासता और पे किजन में है तो हीरा जी कितने सारों से काम कर रहे हैं आप यहां पे हैं साप पांच साल से पांच साल काफी टाइम हो गया अच्छे खासे घुल में आप तो यहां पे वैसे मालिक कैसे ट्रीट करते हैं आपको साप यह लोग तो मुझे अपने गर के सदस्दयसा ही समझते है अच्छा तो जब इन लोगों ने तुमसे का कि चंदरू की चाय में जहर मिला तो तो तुम मना नहीं कर बाएं जहर नहीं नहीं साप मैं तो जहर स तब तो हम लोग यहीं पे थे सर् सर् किचर में तो जहर का नाम निशान भी नहीं है तेखे अब तो आपको यकीन हो गया ना कि हम लोग सच बोल रहे हैं वैसे चंदरू आपसे मिलने क्यों आया था जी वो मैं उससे घास की बोरियां खरीदना चाहता था और मेरे चाचा तरसन से्ट उनों ने काहा था कि वो अच्छा कॉंट्रक्टर है करदर परनाम को यई कि अ है क्या नाम पाए टेज ने आपकानाय आपके चाचा का नाम क्या नाम सेथ सर्पभपन सेत थे अंभावारी चॉल के मालीख औरर दर्शन सेत थे और गुलाब बाडी चॉल के भी लोग उसी तरीके से गाइब हो रहे हैं यसे अंबाबाडी चॉल के लोग यह गुलाब बाडी अंबाडी मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है लेकिन मझे कुछ कुछ समझ में आ रहा है यह सारे गुना एक दूसरे से जुड़े हो गए अमबा बाड़ी, गुलाब बाड़ी, दर्शन सेट, राहूल और संगीता चलो जरा इनसे मिलते हैं, जीवी का मेलाशा में यह संगीता अपने कमरे में है यह ज़िए तन्जी यह मेगा, संगीता जाग रही है? जी हाँ, वो तो राहूल को कमरे में सुला रही है आए, सरी संगीता? संगीता! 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 मामी! संगीता! अंगलन, जल्दी से जीवी का मेलाश्रम पहुंचो! जल्दी! जा बच्चे को बहां दे कुछ नहीं हुआ है, बेटे मही का, तुब राहूल को अपने कमरे में लेकर जो मामी, उटो ना मामी, उटो ना आई आई, इदार एए पटे मामी, जा जाए जाए पटे मामी, उटो इसकी मौश जाहर से होई है और चंदरो की है इसके हाथ में ये दवाई ठीग? दवाई में जाहर तो नहीं? जाहर दवाई समझ का लिए संगीता की दवाईया तो महीका देती है रुक जाहिए आई, श्रेड़ को लेके जाए आई जाए बटा क्या हुआ अपटा बहुत सारे खुनी देखे मैंने पर ऐसा खुनी पहली बार देख रहा हूँ जो खुन करने के बार दी कुछ रही है कि मौथ होई की नहीं मैंने किसिया को नहीं किया खुनी की आखे देख कर ही सेडी बाले पहचान जाते है कि खुनी सच बोल रहा है या जोट मैं मजबूरती ये गोना मुझसे जबरजस्ति करवाया गया कोई किसी जबरजस्ति कुछ नहीं करवा सकता उसमें मुझसे कहा था कि अगर मैंने संगिता कुछ अर नहीं दिया तो वो मुझसे बाठालेगा किसने का था किसने का था नाम नहीं जानती मैं उसका पाच पीट आठील जिलंबा सावला रंग गुंगराले बाल थोड़े लंबे आखे छोटी और मुझसे थोड़ी लंबे उसकी चापत्या यह था आप यह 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 जिसमें मेरे अदों इतना बड़ा पाप करवा दिया एक बच्चे को अलाज कर दिया कब मिला था तुमको यह यह सुभा जब मैं ओफिस आ रही थी कल सुभा मतलब यह चापत्या गायब नहीं है खुला गूंगा रहा है रहा है रहा है ते कहा था ना कि अपनी जबान पर ताला लगा के रख जितना ज्यादा बोलेगा उतना तेरी जान पर खतरा मलाता रहीगा तुम लोगों ने जो बोला मैंने किया नलनीताई को मरवाया संगीता को भी मरवा दिया अगर और किसे को मरवाना है तो बोलो मगे मेरे साथ ऐसा सुरू मत करो उन जोनों को मारतर तुने हम ते को ऐसा नहीं किया तुझे तेरी काम की अच्छे घासी कीमत पली है और अब बगत आगया है साब का अखरी किस्थ का अखरी किस्थ अखरी किस्थ नहीं तुम लोग ऐसा नहीं का सकते तुम लोग ऐसा नहीं की सकते हैं तुम लिए सब कुछ किया तुम ढ़ने की सोच रहा है नहीं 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 For more updates subscribe to our channel click the show links and enjoy watching the videos झाल झाल